जैपूर गुलाबी नगरी जैपूर के परकोटे में रहने वाले निवासियों वेपारियों वो जैपूर घूमने वाले प्रेटकों को अब परकोटे में रहने वो घूमने के दुरान गंदी गलियों की बद्बू वो मच्रो और मौसमी बीमारियों से आने वाले दो माह में निजात मिलेगी हैरिटेज माहपौर शिर्मती मुनेश गुर्जर एंकीशन पॉल विधाएक अमीन कागजी ने ब्रैस्पतिवार को वार्ड पैसेट में रामकंच बाजार में बड़ी मज़ित रहमानिया के सामने हैरिटेज निगम के ओर से आयुजित समारोह में परकोटे क के तीन जोन की लगभग पांच हजार गंदी गलियों की सफाई एम्मरहमत कारी की अप्षयारिक रूप से शिरुवात की है सैक्टों की तादाद में समारोह में मौझूद गुलाबी नगर वास्यों को संदोरित करते हुए हैरिटेज माहपौर मुनेश गुर्जर ने कहा परकोटे की गंदी गलियां पिछले कई सालों से जरजर रवस्था में थी वह इनकी सफाई के लिए गदपंधा वर्ष में कोई प्रियास ना होने से परकोटे वासिव शहर में आने वाले विदेशी देशी प्रटकों को कच्रे वगंदी की वजह से अटी पड़ी गंदी गलियों से बदवू व मच्छों से बहुत प्रिशानी होती थी निगम की तरफ से सफाई करवाई जाती थी लेकिन मरमत नाहुनी की वजह से सफाई कारे में बहुत दिक्कत आती थी मुनेश गुर्जर ने कहा कि किशिन पॉल विधायक अमीन कागजी ने पिछले बजट सत्र में प्रदेश की लौक प्रिये मुखे मांतिय श्योग गहलोत को परकोटे वास्यो की उक्त प्रिशानी से अवगत करवाया वह श्योगहलोत ने बजट में गंदी गलियों की सफाइफ मरमत कारे हेतु 25 करोण की राशी मंजूर प्रैदान करने की घोईश ना की किशन पॉल विधायक अमीन कागजी ने कहा कि पिछले 15 साल से परकोटे में ना सिवरेज है ना स्वतार वना सिक्षा की बड़िया वेवस्ता थी 2009 के बाद परकोटे की गंदी गलियों की सफाइफ वो मरमत की सूध किसी ने नहीं ली वह मच्रो गंदगी का बेपनाहा आलम था वह बद्बू वह बद्बुदार हवा की वजह से शेहर वास्यों को अस्तमा टीवी सहित अनेक बीमारियां प्रिशान कर रही थी लेकिन पिछले बजट सत्र की दुरान उन्होंने मुख्यमंतिय शुक गहलोत को परकोटे वास्यों की प्रिशानी से अवगत करवाया तो उन्होंने अपने बजट में गंदी गलियों की सफाइफ वो मरमत हेतु 25 क्रोड की राशी आविंटित की उन्होंने कहा कि सदर में परकोटे के पार्शिदों की आवाज पर अमल हुआ वो आज यह है पुनितकारिक शहर में शुरू हो रहा है वो अब इन लगबग 5,000 गंदी गलियों की सफाइफ वो मरमत से शेहरवासे सुकून का जीवन जी सकेंगे वे प्रतक भी अच्छा महस करेंगे उन्होंने कहा कि अपनी विधायक नीधी से रामगन जच्चा खाना में 50 लाक रुपी सवकृत किये वह पहले इसमें तीन डॉक्टर थे वह अप्चियोधा डॉक्टर वह 25 नर्सिंग कर्मियों का स्टाफ देनात है वह प्रते दिन 750 लोग चिकित्सा कलाब ले रह हुँ हुँ हुँ